नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer ravi gupta और स्वागत करता हूं आज यानी 3 मई दिन सोमवार का संपूर्ण दैनिक राशिफल लेकर के। मैं आपको बताऊंगा कैसा रहेगा आज मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले आपके जीवन में दैनिक राशिफल का हाल। अगर ग्रहों की स्थितियों में कुछ परिवर्तन है या कुछ अवस्थाएं बहुत शुभ नहीं हैं तो मैं सभी राशि वालों को एक एक महत्वपूर्ण उपाय भी बताते चला जाऊंगा। साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि आज आपका कौन सा रंग है शुभ, और इसके अलावा जो है हम लोग सबसे पहले बढ़ेंगे आज के दैनिक पंचांग की ओर। प्रिय दर्शकों, आज है 3 मई सन 2021, दिन है सोमवार। चैत महीना की कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि जो है वो आज दोपहर में एक बज के उनचालीस मिनट तक है। इसके बाद जो है अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगा। आज प्रातः पाँच बज के चौदह मिनट को सूर्योदय होगा और शाम को जो है छह बज के अठारह मिनट में सूर्यास्त हो जाएंगे। चंद्र उदय जो है आज प्रातः बारह बज के उनचास मिनट से लेकर के प्रातः दस बज के अंठावन मिनट तक अस्त हो जाएंगे। आज जो है उत्तरा आषाढ़ नक्षत्र है आठ बज के बाईस मिनट प्रातः काल तक, तद उपरांत जो है श्रावण नक्षत्र का प्रवेश हो जाएगा। श्रावण नक्षत्र शुभ और लाभकारी नक्षत्र माना जाता है क्योंकि इसके स्वामी चंद्रमा होते हैं। इसके अलावा जो है राहु काल में कोई भी शुभ काम कभी किसी को नहीं करना चाहिए। छह बज के बावन मिनट प्रातः काल से लेकर के आठ बज के तीस मिनट तक प्रातः काल तक राहु काल रहेगा। इसके मध्य में कोई भी काम करने से आपको बचना चाहिए। और अभिजीत मुहूर्त जो मुहूर्तों में सबसे शुभ माना जाता है, जो ग्यारह बज के बीस मिनट प्रातः काल से बारह बज के बारह मिनट तक दोपहर तक रहेगा। अगर आपको कोई शुभ और महत्वपूर्ण कार्य करना है तो आप इसके मध्य में करिए, देखिए कितना लाभकारी समय व्यतीत होगा। प्रिय दर्शकों, कोई भी राशिफल जो होता है वह चंद्रमा के और अन्य ग्रहों के गोचर के आधार पर होता है, परंतु दैनिक राशिफल जो होता है इसमें चंद्रमा जो है अत्यधिक भूमिका निभाने वाला होता है और चंद्रमा की स्थिति को जानना तो आज अत्यंत आवश्यक है। चंद्रमा जो है आज मकर राशि में रहेंगे। मकर राशि में राहु की दृष्टि भी चल रही है गोचर में और वहां पे शनि भी बैठे हुए हैं। यानी आज जो है चंद्र ग्रहण के साथ विष योग की भी उत्पत्ति चंद्रमा के ऊपर देखने को मिलेगा। अतः सभी राशि वालों को बहुत ही सोच सोच करके और आत्मविश्वासी होकर के आज अपने काम को करने पड़ेंगे। गलत डिसीजन, गलत निर्णय चंद्रमा दूषित है, खराब हो सकता है। परंतु चंद्रमा जो है आज खुद की नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में भी रहेंगे, यानी इस बुरी स्थितियों में भी चंद्रमा शुभ फलदायी होगा और लाभकारी फल देने वाला होगा। फिर भी आप जो है कोई भी निर्णय क्रोधवश, इमोशनल वश या फिर हड़बड़ी में आकर के नहीं ले लीजिएगा। तो चलिए दैनिक पंचांग का संपूर्ण जानकारी तो मैं आपके समक्ष रख दिया हूं। अब हम लोग बढ़ेंगे मेष राशि से लेकर के मीन राशि वाले, कैसा रहेगा आपका दैनिक राशिफल। मेष राशि वाले, चंद्रमा जो है कर्म क्षेत्र में अपने नक्षत्र में विराजमान रहेगा। आज किसी सीनियर से तालमेल में सुधार होंगे। नए व्यापार के तरक्की के रास्ते खुलने प्रारंभ हो जाएंगे। भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति से रिलेटेड कुछ गुड न्यूज मिल जाएगा। पुराने घर को आप दोबारा चाह रहे थे कि इसमें रिकंस्ट्रक्शन करवाएं या फिर चाह रहे थे कि होम डेकोरेशन वगैरह करवाएं, उससे रिलेटेड आप अपने कर्म क्षेत्रों में बढ़ने प्रारंभ हो जाइएगा। चंद्रमा कर्म क्षेत्र में बैठने के कारण आपके पिता के कर्म क्षेत्र में तरक्की के साथ में जो है आपके पिता महत्वपूर्ण क्षेत्रों में आपका सपोर्ट भी करने वाले रहेंगे। इसके अलावा मेष राशि वाले, चंद्रमा आपकी कुंडली में जो है कर्म क्षेत्र में बैठा हुआ है, अतः सरकारी कर्म क्षेत्र वालों से, सरकारी तंत्र के लोगों से या बहुत बड़े किसी उच्च प्रशासनिक अधिकारी के लोगों से आपके तालमेल में सुधार आएगा। आज बहुत हद तक जो है आपका शिक्षा में बढ़ोतरी देखने को मिलेंगे। बहुत हद तक लॉटरी, सट्टा, जुआ, शेयर मार्केट का लाभ देखने को मिलेगा। आत्मविश्वासी फील करिएगा और जीवन में जो जो छोटी छोटी गलतियां आपने की है उसको किस प्रकार से सुधार करके किस प्रकार से आगे बढ़ना है, इस पे महत्वपूर्ण निर्णय आप निश्चित तौर पे लीजिएगा। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रातः काल जो है जल में काला तिल मिला करके शिवलिंग पे चढ़ा दीजिए और आज जो है आप लाइट ब्लू रंग का प्रयोग करिए, बहुत बढ़िया दिन जाएगा। वृषभ राशि वाले, अगर आपके लिए 3 मई सन 2021 दिन सोमवार का दैनिक राशिफल की बात करना चाहें तो आज बहुत हद तक आय में बढ़ोतरी देखने को मिलेंगे। रिश्तेदारों के पास फंसे हुए पैसे निकल जाएंगे। पुराने घर वगैरह आप चाह रहे थे कि उसको बेच डाले या फिर उसको दोबारा कंस्ट्रक्शन का काम करवाएं या किसी कारण से उस प्रॉपर्टी में विवाद वगैरह की समस्याएं उत्पन्न हो रही थीं तो वह समस्याएं निश्चित तौर पे दूर हो जाएगा वृषभ लग्न और वृषभ राशि वाले। इसके अलावा आज आपके शिक्षा में विशेष बढ़ोतरी देखने के योग मिलेंगे। धर्म के क्षेत्र में आपकी रुचि बढ़ेगी। किसी अच्छे ज्ञानी पुरुष से आपका संपर्क स्थापित हो सकता है। संतान की तरक्की के रास्तों में वृद्धि देखने को मिलेंगे। आज आपके दाम्पत्य जीवन में जीवन साथी के द्वारा किसी प्रकार का मतभेद चल रहा था तो वह निश्चित तौर पे समाप्त होगा। आज आपके जीवन साथी भी आपके महत्वपूर्ण तथ्यों पे कुछ न तो कुछ तोहफा आपको गिफ्ट करेंगे।
छोटे भाई बहनों के साथ रिश्तों में सुधार आएगा। टेक्निकल कोई काम या प्रशासनिक किसी काम में कंटिन्यू कई दिनों से बाधाएं जो उत्पन्न हो रही थी वह निश्चित तौर पे ठीक हो जाएंगी। वृषभ राशि वाले आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं, कपूर की आरती लक्ष्मी जी को दिखाइए, सफेद रंग का वस्त्र का प्रयोग करिए, दिन बहुत ही अच्छा जाएगा। वृषभ राशि वाले। मिथुन राशि वाले, आपकी दैनिक राशिफल की बात करना चाहें, चंद्रमा देखिए अष्टमेश रहेगा और अष्टमेश चंद्रमा बहुत सुफलदायी नहीं रहेगा, अतः आज के दिन थोड़ा सा अस्वस्थता देखने को मिल सकता है, आत्मविश्वास में थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है। आज ना चाह करके भी थोड़े से पारिवारिक विवाद, ना चाह करके भी जो है थोड़े से दाम्पत्य जीवन में कलह का माहौल बन सकता है। लेकिन अगर आज अपनी वाणी पे नियंत्रण रखते हैं और इसके अलावा जो है किसी बड़े लोगों से या परिवार के लोगों से आप मतभेद नहीं करते हैं तो आपका अशुभ प्रभाव बहुत हद तक शुभता में बदलना दिखना प्रारंभ हो जाएगा। ससुराल पक्ष से रिश्तों में सुधार आएंगे। किसी प्रकार की कोई प्रॉपर्टी विवाद की जो समस्याएं चल रही थी उससे रिलेटेड बहुत हद तक कुछ गुड न्यूज मिलने की संभावनाएं हो जाएंगी। आज आप सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा धन की प्राप्ति होगी, बहुत ज़्यादा तो नहीं होगा, लेकिन अगर आप आलस्यपन और ज़्यादा बढ़ाएंगे तो दिक्कत हो सकता है। अगर आप आत्मविश्वासी और आलस्यपन को त्याग, आत्मविश्वासी रहिएगा और आलस्यपन को त्याग दीजिएगा तो निश्चित तौर पे ज़्यादा अच्छे रास्ते खुलेंगे। इसके अलावा जो है चंद्रमा आपकी कुंडली में आज के दिन बहुत ज़्यादा लॉटरी सट्टा जुआ शेयर मार्केट का तो लाभ तो नहीं देगा, कारणवश थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन में विवाद या फिर लव रिलेशन में थोड़ी परेशानी और शिक्षा में बाधाएं हो सकती हैं। आज किसी भी हाल में बड़ा काम करने से बचना चाहिए। किसी का कोई भी हाल में बेल के गारंटर या फिर केस मुकदमा में साथ नहीं देना चाहिए। और आज जो है किसी भी हाल में अपने हेल्थ पे विशेष ध्यान दीजिए, नहीं तो परेशानियां आ सकती हैं। आज के दिन को बढ़िया बनाने के लिए जो है गणेश चालीसा का पाठ करिए, लाल रंग के वस्त्र का प्रयोग करिएगा तो मानसिक शांति देखने को आज मिल जाएंगे। कर्क राशि वाले, अगर आपके लिए दैनिक राशिफल की बात करना चाहें 3 मई का सप्तमेश चंद्रमा विवाह के लिए उपयुक्त रास्ता खोलने वाला रहेगा। नौकरी से रिलेटेड टर्मिनेशन की समस्याएं दूर हो जाएंगी। विदेशों का व्यापार में बढ़ोतरी देखने को मिलेंगे। पेट और पैरों की जो समस्याएं चल रही थी वह दूर हो जाएंगी। संतान की तरक्की के साथ संतान कंसीव होने से रिलेटेड भी कुछ गुड न्यूज मिल सकता है। आज आपके जीवन साथी या फिर लव रिलेशन में ब्रेकअप की स्थितियां हो चुकी थी, आप चाह रहे थे कि संपर्क स्थापित करें लेकिन संपर्क स्थापित नहीं हो रहा था, तो आज बहुत हद तक संपर्क स्थापित होने की संभावनाएं बन जाएंगी। इसके अलावा जो है कर्क राशि वाले आज के दिन जो है आपके जीवन में मान सम्मान में वृद्धि होगा। सरकारी कामकाज में लाभ की संभावनाएं देखने को मिलेंगी। अपनी भौतिक सुख सुविधाओं हेतु कुछ वस्तुओं को के पीछे आप पैसे का व्यय कर सकते हैं। सरकारी कर्म क्षेत्रों में आपके कुछ नए ठेके वगैरह का काम या फिर कोई नए चाह रहे थे कि किसी प्रकार का कोई बड़ा टेंडर वगैरह मिल जाए तो वह मिल जाएगा। आज एक महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पे यह भी दिख रहा है कि आज आपके माता पिता भी बहुत हद तक सपोर्ट कर देंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि आज शिक्षा से रिलेटेड कुछ अच्छा नेम फेम होगा। आज आपका द्वितीय संतान का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा था वह ठीक हो जाएंगे और जीवन में किस प्रकार से आगे बढ़ना इसके आधारभूत प्राणी प्रणाली को आप सेट करिएगा और उससे आगे बढ़ने की संभावनाओं को बढ़ाइएगा। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो दो गांठ हल्दी विष्णु जी को चढ़ा दीजिएगा और प्रातः काल जो है लाइट पिंक रंग का प्रयोग करिएगा। सिंह राशि वाले, अगर आपके लिए 3 मई सन 2021 का संपूर्ण दैनिक राशिफल की बात करना चाहें तो आज चंद्रमा षष्ठेश अवस्था में रहेंगे। यानी अगर आज आप जो है ज़्यादा धन का व्यय करते हैं, पिता से मतभेद करते हैं, लव रिलेशन में जो है आप जान करके प्रॉब्लम को क्रिएट करते हैं या फिर अपने हेल्थ का ख्याल नहीं रखते हैं तो थोड़ी सी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अतः ऐसी स्थितियों में आपको बहुत शांत, बहुत सोच समझ करके अपने अच्छे अच्छे डिसीजन को लेने पड़ेंगे। हालांकि चंद्रमा देखिए एक तो श्रवण नक्षत्र में है और इसके अलावा जो है निश्चित तौर पे जो चंद्रमा अपनी स्वयं की राशि कर्क को भी देखेगा, जिस कारण से कर्ज की मुक्ति को दिखाने वाला रहेगा। विदेशों से रिलेटेड किसी प्रकार की बाधाएं या आप फंस चुके हैं या डॉक्यूमेंट से रिलेटेड समस्याएं हो रही हैं, वह समस्याएं दूर हो जाएंगी। आज अपने जीवन में छोटे-छोटे कर्जों को आप समाप्त करिएगा, जीवन की आधारभूत प्रणाली को सेट करने वाले रहिएगा। पिता से तालमेल में थोड़ा सा मतभेद के साथ लेकिन कुछ अच्छे निर्णय और डिसीजन आएंगे। आज शिक्षा में बढ़ोतरी के साथ बहुत हद तक जो है थोड़ा सा लव रिलेशन में खटपट हो सकता है, तो अपने नियंत्रण पे अपने क्रोध को रखिएगा। इसके अलावा जो है किसी सीनियर से तालमेल अच्छे होने के साथ में जो है पराक्रमी तो फील करिएगा, लेकिन अगर आप आलस्यपन को त्याग देते हैं और अपने जीवन की कुछ कमियां या जो चीज़ें बीत चुकी हैं, जो आपको बहुत ज़्यादा दिल को जख्म दे चुका है या बहुत ज़्यादा नुकसान दे करके जो पार हुआ है, उसको याद करके अपने आत्मविश्वास को आप धरातल पे मत लाइएगा। एकदम किसी भी हाल में कॉन्फिडेंट रहिएगा, तभी कुछ अच्छा हो सकता है। आज प्रातःकाल सूर्य को जल दीजिए या प्रातःकाल गुड़ का सेवन अवश्य करिए और रंग का प्रयोग करिए आज ग्रीन। कन्या राशि वाले, अगर आपके लिए दैनिक राशिफल की बात करना चाहें, पंचमेश चंद्रमा लॉटरी, सट्टा, जुआ, शेयर मार्केट का लाभ को बढ़ाने वाला रहेगा। पेट और पैरों की जो समस्याएं चल रही थी वह ठीक हो जाएंगे। आज शत्रु आपको परेशान करने का जरूर प्रयास करेंगे, लेकिन क्योंकि आप उनके धन उनको रिटर्न कर देने वाले रहिएगा तो बड़े से बड़े खतरों को भी यह चंद्रमा आज टाल देगा।
आज बड़े भाई बहन भी आपको महत्वपूर्ण तथ्यों पर सपोर्ट करेंगे। विदेश यात्राओं से रिलेटेड कुछ अच्छी और गुड न्यूज मिलने की संभावनाएं बन सकती हैं। जीवन में उचित लक्ष्य की ओर जाइएगा। परिवार के बर्डन को लेते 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 बहुत परेशान हो गए हैं तो आज स्वतः ही अपने परिवार में एक अच्छा डिसीजन लीजिएगा कि किस प्रकार से सभी फैमिलियों को मिलकर के जिंदगी को निर्वाह करना है और खर्चों की क्या स्थिति रहेगी। आज के दिन जो है प्रेम से विवाह के रिलेटेड घर वाले मान जाएंगे, आपके विवाह के लिए अच्छे रिश्ते आएंगे। नौकरियों में टर्मिनेशन हो चुका था, उससे रिलेटेड कुछ गुड न्यूज़ मिलने की संभावनाएं रहेंगी। और भले ही छोटी यात्राएं, लेकिन अगर आप प्रोफेशनली कोई यात्रा करते हैं, हालांकि पेंडेमिक है तो आपको लाभ फिर भी मिलेगा। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो सर्वप्रथम सबसे पहले आपको क्या करना है, भगवान विष्णु जी को जो है चने का दाल और गुड़ का भोग लगाना है। तत्पश्चात जो है अगर आप प्रातः काल गुड़ का शरबत भी ग्रहण कर लेते हैं विष्णु जी के अर्पित करने के बाद, लाभ की संभावनाएं अत्यधिक शुभ और लाभकारी हो जाएंगी। और आज के दिन जो है आप जो है ब्लू रंग का प्रयोग करिए, देखिए रास्ते कितने अच्छे खुलते हैं। तुला राशि वाले, अगर आपके लिए 3 मई सन 2021 का संपूर्ण दैनिक राशिफल की बात करना चाहें, चतुर्थ स्थान का चंद्रमा आज माता पिता से तालमेल में सुधार करेगा। सीनियर से मतभेद की संभावनाओं को ठीक करेंगे। कई दिनों से संघर्ष कर रहे थे, कोई अच्छा जॉब नहीं मिल रहा था, तो आज जॉब से रिलेटेड कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेंगे। आज बहुत हद तक आपका भाग्य साथ देने वाला रहेगा। आज बहुत हद तक धार्मिक क्षेत्र में जो है आपकी अभिरुचि बढ़ने वाली रहेगी। आज बहुत हद तक जो है विदेशों से रिलेटेड किसी प्रकार की विवाद की समस्याएं चल रही थी तो वह ठीक हो जाएंगी। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि आज छोटे भाई बहनों के स्थितियों में सुधार आएगा। किसी कारणवश छोटे भाई बहनों से मतभेद जो हो रहा था वह ठीक हो जाएंगे। संतान की तरक्की भी होंगे, लॉटरी सट्टा जुआ शेयर मार्केट का लाभ मिलेगा, उच्च शिक्षा के भी लाभ मिलेंगे। टेक्निकल फील्ड में कुछ नाम रोशन करने वाले रहिएगा। कुछ अपने सुख सुविधाएं हैं तो कुछ न तो कुछ गैजेट्स वगैरह आप जरूर परचेज कर सकते हैं। आज आपके पिता भी आपके महत्वपूर्ण तथ्यों पे सपोर्ट कर देंगे और बड़े से बड़े मुसीबतों से आपको निकाल देंगे। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तुला राशि वाले तो प्रातः काल जो है दुर्गा चालीसा का पाठ कर लीजिए और लाइट ब्लू रंग का प्रयोग कर लीजिएगा। वृश्चिक राशि वाले, अगर आपके लिए जो है 3 मई सन 2021 का संपूर्ण दैनिक राशिफल की बात करना चाहें, लग्नग्रस्त चंद्रमा की बात करें, पराक्रमी अस्त चंद्रमा जो है निश्चित तौर पे जो है आज आपको पराक्रमी बनाएगा, सरकारी कामकाज का लाभ देगा। अगर आप किसी प्रकार के पॉलिटिशियन से रिलेटेड फील्ड में हैं तो लाभ की संभावनाओं को बनाएगा। आज किसी भी हाल में आपका भाग्य साथ देगा। कुछ ज्ञानी पुरुष या फिर सीनियर आपके महत्वपूर्ण कमियों को दिखाने वाले रहेंगे और महत्वपूर्ण तथ्यों पर सपोर्ट भी कर देने वाले रहेंगे।
आज सबसे महत्वपूर्ण बात आपके लिए यह रहेगा कि आज पुनः जो है आप अपने जीवन में कुछ अच्छा शुरुआत करिएगा। व्यापार से आप ऊब चुके थे या व्यापार में परेशानियां हो रही थी, उसको आज आप ठीक करिएगा। बहुत हद तक जो है विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लाभ की संभावनाओं को बनाएगा। बहुत हद तक जो है आज अपने क्रोध पे आप नियंत्रण रखने वाले रहिएगा और धैर्य से हर काम को करिएगा, लाभ की संभावनाएं बनेंगी। आज जो है किसी भी हाल में आपको एक बार प्रातःकाल हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए या फिर ओम हन हनुमते नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। और आज जो है पीले रंग का प्रयोग अगर करते हैं तो निश्चित तौर पे धन और पारिवारिक सुख में 100% वृद्धि के साथ लव रिलेशन का बढ़िया सुधार देखने को मिलेगा। धनु राशि वाले, अगर आपके लिए दैनिक राशिफल की बात करना चाहें, धनेश चंद्रमा हालांकि ग्रहण दोष से भी थोड़ा परेशान है और विष योग से भी परेशान है, तो बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन बहुत हद तक बैंक बैलेंस में वृद्धि करेगा। आज परिवार के लोग आपके नेचर को समझेंगे, आपके लव रिलेशन में आपके थिंकिंग को समझा जाएगा। आज अपनी वाणी पे इतना अच्छा सुधार करके सामने वालों के रिप्रेजेंट करिएगा कि सामने वाला आपके हर छोटे-छोटे कामों को सपोर्ट कर देने वाला रहेगा। ससुराल पक्ष से रिश्तों के साथ प्रॉपर्टी विवाद की समस्याएं दूर हो जाएंगी। नौकरी में टर्मिनेशन हो रहा था या लग रहा था कि कहीं गलत जगह पे ट्रांसफर ना हो जाए, उससे रिलेटेड समस्याएं दूर होंगी। आज सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे यह भी दिख रहा है कि आज जो है आपके पार्टनर जो है आपको मतभेद की स्थितियां जो उत्पन्न हो रही थी कुछ दिनों से, आज प्रेम में बदल जाएंगे। आज शिक्षा से रिलेटेड लाभ की संभावनाएं बनेंगी। पेट और पैरों की समस्याओं के साथ जो है निश्चित तौर पे शेयर मार्केट का बड़ा लाभ देखने को मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी रहेगा कि जो भी व्यक्ति आपके फ्रेंड सर्कल में रहे हैं या फिर आपने किसी को पैसे दे रखा था, उनसे किसी प्रकार का कनेक्टिविटी जो समाप्त हो गया था, वह पैसे बहुत हद तक निकल जाएंगे। पेट, पैर में और गले में टॉन्सिल के समस्याओं से बड़ा सुधार देखने को मिलेगा। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं, प्रातः काल जो है ओम कृष्ण कृष्णाय महामंत्र का 108 बार जाप कर लीजिए और प्रातः काल पेड़े का सेवन अवश्य करिए। मकर राशि वाले, अगर आपके लिए दैनिक राशिफल की बात करना चाहें 3 मई का, तो आज जो है आत्मविश्वासी आप रहिएगा। जीवन के बड़े-बड़े निर्णय और बड़े-बड़े डिसीजन को लेने वाले रहिएगा। विवाह के लिए अच्छे रिश्ते आएंगे, आप किसी को पसंद भी करिएगा और हो सकता है कि विवाह से रिलेटेड डेट भी रखा जाए। जीवन साथी का जो स्वास्थ्य खराब चल रहा था उस पर सुधार देखने को आज मिलेंगे। लव रिलेशन में किसी प्रकार का दुख या फिर गलत फीलिंग जो मन में आ रहा था और शक की भावनाओं को जो उत्पन्न कर रहा था उसमें सुधार की स्थितियों को बढ़ाने वाला रहेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात आज यह भी रहेगा कि संतान सुख देखने को मिलेंगे। इसके साथ जो है लॉटरी, सट्टा, जुआ, शेयर मार्केट का लाभ, विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड कुछ बहुत हद तक लाभ या विदेशों में व्यापार चल रहा था तो उससे बहुत हद तक स्थितियों में सुधार देखने को निश्चित तौर पे मिलेगा।
आज पुत्र के द्वारा धन की प्राप्ति हो सकती है या फिर पुत्र के द्वारा यानी पुत्र का स्वास्थ्य वगैरह जो खराब चल रहा था उस पर आप विशेष फोकस करने वाले रहिएगा। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रातः काल जो है ओम क्लीम क्लीमिय नमः इस मंत्र का जो है 108 बार जाप करिए। बहुत ही रक्षा स्रोत मंत्र है, उसका बीज मंत्र है। अगर इस मंत्र का जाप करते हैं तो जो व्यर्थ के मार्केस लगे हुए हैं और कुछ कुछ काम जो हाथ से निकल रहा है वह निकल वह आ जाएगा। और आज ब्लैक रंग का प्रयोग करिएगा। कुंभ राशि वाले, अगर आपके लिए दैनिक राशिफल की बात करना चाहें तो द्वादश स्थान में चंद्रमा बहुत शुभ लाभकारी नहीं रहेगा। आज थोड़ा सा दुखी रहिएगा, आज आत्मविश्वासी थोड़ा सा कम रहिएगा, मेंटल पीस नहीं मिलेगा और किसी न तो किसी कारण से जो है सिर में दर्द की संभावनाएं बन सकती हैं। ग्रह का तो काम ही होता है दुख दो परेशानी दो, लेकिन आपको ग्रह अपने ऊपर अगर हावी होने, आप ग्रह अगर अगर आपके ऊपर हावी हो रहा है तो ये बात भी कहीं से शुभ नहीं होता है। यानी अगर आज आप अपने जीवन में अपने आप को आत्मविश्वासी रखिएगा, व्यर्थ के धन खर्च से बचिएगा और गलत फीलिंग के साथ अपने जीवन का शुरुआत करिएगा तो मन में दुख तो होगा ही होगा। यानी किसी भी हाल में आज अपने लव रिलेशन पे विश्वास रखना है, किसी भी हाल में जो है दाम्पत्य जीवन को खराब नहीं करना है, किसी भी हाल में डिप्रेशन में आकर के शिक्षा से रिलेटेड खिलवाड़ नहीं करना है, एकदम मन लगा करके पढ़ना है। बहुत हद तक देखिए आज कुछ कर्जदार आपको परेशान कर सकते हैं। बहुत हद तक जो है आज आपको कुछ लोग पैसे मांग सकते हैं, लेकिन आप देंगे तो डूबने के चांसेस बन जाएंगे। लॉटरी सट्टा जुआ शेयर मार्केट का तो कोई बड़ा लाभ नहीं देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य संबंधित स्थितियों में कुछ विशेष सुधार तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन एक अर्थ यहाँ पे स्पष्ट तौर पे दिख रहा है कि कुछ पुराने लोग से संपर्क होंगे या फिर जो लोग आपके शत्रु थे पहले वो लोग आज आपसे मित्रवत व्यवहार करने वाले रहेंगे, खास करके परिवार और ससुराल पक्ष की स्थितियों में। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं, प्रातः काल जो है ओम नमो नारायण नमः मंत्र का जो है आप 108 बार जाप कर लीजिए और दाहिने हाथ में पीले धागे बांध करके रख लीजिए तो आपको अचानक पैसे की प्राप्ति हो जाएगी। और आज का दिन आपका जो शुभ रंग रहेगा वह रहेगा हल्का पीला। मीन राशि वाले, अगर आपके लिए दैनिक राशिफल की बात करना चाहेंगे 3 मई का, आज धन की प्राप्ति के रास्ते खुल जाएंगे। बहुत हद तक लॉटरी सट्टा जुआ शेयर मार्केट का लाभ देखने को मिलेंगे। संतान की तरक्की के रास्ते देखने को मिलेंगे। आत्मविश्वास नहीं जम रहा था, हो क्या रहा था, संपर्क बड़े लोगों से हो गया था, नौकरी में ज्वाइनिंग हो चुकी थी, लेकिन इनकम के रास्तों से रिलेटेड या पैसों से रिलेटेड कोई चर्चाएं नहीं हो रही थी, वह चर्चा आज प्रारंभ हो जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात आज यह भी रहेगा कि जो ऑलरेडी संतान कंसीव किए हुए थे या संतान का तबीयत खराब चल रहा था, वह दुख की परेशानियों से आप निकल जाइएगा।
महत्वपूर्ण बात, विदेशों में फंसे हुए हैं या डॉक्यूमेंट प्रॉब्लम है, वीजा से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ग्रीन कार्ड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उस परेशानियों से आज आप निकल जाइएगा। भूमि, मकान, वाहन का बहुत हद तक लाभ मिलेगा। ये घर में कुछ काम करवा सकते हैं, होम डेकोरेशन या कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड। माताएं आपको बहुत अच्छे से सपोर्ट कर देंगी आज आपकी जो माताएं हैं। और इसके अलावा जो है बहुत हद तक जो है मानसिक शांति के साथ में सीनियर और पिता भी सपोर्ट कर देंगे। आज के दिन को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रातःकाल स्नान करने से पूर्व जल में थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल लीजिएगा और आज जो है आप पिंक रंग का प्रयोग करिए, दिन बहुत ही अच्छा जाएगा मीन राशि वाले। प्रिय दर्शकों, 3 मई सन 2021 का संपूर्ण दैनिक राशिफल मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया है। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से पूर्णतः संतुष्ट होंगे। अनुरोध यही रहेगा मेरा कि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं astrologer ravi gupta आऊँगा अगले वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। भगवान की कृपा पे हमेशा बनी रहे। धन्यवाद।